सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकन दवाईए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि आप इंडियन कॉस्ट गार्ड नेविक यांत्रिक जीडी डीवी इसका ओनलाइन एड्मिट कार्ड किस प्रकार से निकल सकते हैं तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा मैं आपको बताऊँगा आप अपने मुबाइल से घर बेठे अपना इंडियन कॉस्ट गार्ड का सबसे पहले आपको इंडियन कॉस्ट गार्ड की साइट खुल लेना है तो दोस्तो एड्मिट कार्ड डाउनलोड करने की लिंक में व महां से लिंक पर जाकर अपना इड्मिट कार्ड निकाल सकते हैं तो दोस्तो फिर आपके सामने इस तरीके से पेज उपन होगा तो यहां पर आपको अपना इड्मिट कार्ड निकालने के लिए सबसे पहले आपको अपने इमेल आईडि डालना पड़ेगा यहां पर अपना password नहीं है password भूल गए हैं तो आप forget password इस पर click करके आप अपना password reset कर सकते हैं उसके लिए आपको यहाँ पर forget password करने के लिए आपको सबसे पहले अपनी email ID डालना पड़ेगा फिर यहाँ पर आपको दोनों option में से किसी एक option पर click कर देना है कि आप OTP अपनी email पर मंगाना चाहते हैं या SMS द्वारा तो जैसे आपको SMS द्वारा मंगाना हो तो आपको इस पर click कर देना है फिर उसके बाद में यहाँ पर click here generate OTP इस पर click करना है आपके mobile नंबर पर या email पर एक OTP जाएगा वो यहाँ पर आपको डाल देना है और यह को केपचा कोर्ण इस बॉक्स में डालने के बाद में आपको submit पर click कर देना है तो इस प्रकार से आपका जो है password reset हो जाएगा फिर उसके बाद में आपको back करना है यहाँ से इस प्रकार से अपनी email id डाल देना है और यहाँ पर अपना password और यह capture code इस बॉक्स में इस तरीके से डालना है आपको यहाँ से click करके इन में से select करके यह capture code भी इस डबे में डाल देना है और उसके बाद में आपको login पर click कर देना है जैसे login करेंगे तो आपका admit card है वहाँ आपको download कर लेना है उसे save करके रख लेना है या print out निकाल के रख लेना है तो दोस्तो इस प्रकार से आप Indian cost guard navig gd db yantrik 02-2021 post जो की stage second के लिए admit card है यह तो इस तरीके से आप अपना admit card आसानी से निकाल पाएंगे तो दोस्तो वीडियो अच्छा लगे तो please like कर दीजिएगा और channel को subscribe कर लेजिएगा इसी प्रकार की latest वीडियो सबसे पहले देखने के लिए thank you दोस्तो धन्यवाद